सर्वेभ्यो नमो नमः। संस्कृत कक्षायां सर्वेषां स्वागतमस्ति। मम नाम डॉक्टर व्यासनारायण आर्यः, अहं संस्कृत शिक्षकः अस्मि। अद्य वयं सप्तम्याः कक्षायाः चतुर्थः पाठः रायपुर नगरं पठामः। आप सभी का संस्कृत की कक्षा में स्वागत है और आज हम कक्षा सातवीं के चौथा पाठ रायपुर नगरम का अध्ययन करेंगे। रायपुर नगर के विषय में आपने सुना ही होगा, है ना? रायपुर नगरम, देखिए चित्र में भी आपको रायपुर नगर की एक झलक दिख रही होगी। जो बच्चे रायपुर नगर से परिचित हैं वो पहचान गए होंगे। इदम अस्माकम, आ, सबसे पहले हम आ, वाचन करेंगे और आप सभी शुद्ध वाचन करना और लय के साथ पढ़ना सीखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वाचन। इदम अस्माकं रायपुर नगरम खारून नद्याः तटे रायपुरम अस्ति। छत्तीसगढ़ प्रदेशस्य राजधानी रायपुर नगरम अस्ति। अस्य नगरस्य महत्त्वं प्राचीनकालादेव वर्तते। इयं नगरी तडागानां नगरी इति कथ्यते। इदम, इदम माने यह, अस्माकम, अस्माकम माने हमारा, रायपुर नगरम रायपुर नगर है। यह हमारा रायपुर नगर है। खारून नद्याः तटे, खारून नद्याः, खारून नदी का नाम है, नद्याः नदी, नदी के तटे, तट में, तटे माने तट में, है ना? तट शब्द का सप्तमी विभक्ति एक वचन का रूप है। तटे, तट में, रायपुरम रायपुर अस्ति, अस्ति माने है, और अस्ति, अस्ति ल, अस धातु का लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। और ये कैसे चलता है? अस्ति स्तः सन्ति, असि स्थः स्थ, अस्मि स्वः स्मः, इस प्रकार से इसका रूप चलता है, है ना?
छत्तीसगढ़ प्रदेशस्य राजधानी रायपुर नगरम अस्ति। छत्तीसगढ़ प्रदेशस्य, छत्तीसगढ़ प्रदेशस्य, यहाँ छत्तीसगढ़ प्रदेश में षष्ठी विभक्ति एक वचन का रूप है। छत्तीसगढ़ प्रदेशस्य, छत्तीसगढ़ प्रदेश की राजधानी, राजधानी माने राजधानी, रायपुर नगरम अस्ति, रायपुर नगर है। छत्तीसगढ़ प्रदेश की राजधानी रायपुर नगर है। अस्य नगरस्य महत्वं प्राचीन कालादेव वर्तते। अस्य इस नगरस्य नगर का, नगरस्य नगर का, और कौन सी विभक्ति है नगरस्य में? षष्ठी विभक्ति है। नगर का महत्वम, महत्व, महत्वम माने महत्व, प्राचीन कालादेव, जब इसको आ, इसमें संधि हो गई है, अलग अलग करेंगे तो इसमें दो शब्द हैं, प्राचीन कालात धन एव, प्राचीन कालात एव, प्राचीन काल से ही, एव माने ही, और प्राचीन कालात पंचमी विभक्ति का रूप है, प्राचीन काल से ही वर्तते है, वर्तते माने है, अस्ति माने भी है, और ये आत्मनेपद का रूप है, है ना। ऋतु वर्तने धातु है और इसका रूप आत्मनेपद में चलता है लट लकार में, वर्तते, वर्तेते, वर्तन्ते, ऐसे इसका रूप चलता है। इयं नगरी तड़ागानाम नगरी इति कथ्यते। इयं यह, नगरी नगर, इस शहर को, है ना, इस नगर को तड़ागानाम, तडागानाम, तडागानाम मतलब तड़ाग, तड़ाग मतलब होता है तालाब, और तड़ा तालाब, तड़ाग शब्द की ये षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप है। तड़ागानाम माने तालाबों की नगरी इति कथ्यते, नगर कहा जाता है। रायपुर नगर को तालाबों की नग, नगरी कहा जाता है। कथ्यते माने कहा जाता है। और ये भी आत्मनेपद का रूप है। लट लकार आत्मनेपद का कथ धातु है। कथ्यते, कथ्येते, कथ्यन्ते, कथ्यसे, कथ्येथे, कथ्यध्वे, कथ्ये, कथ्यावहे, कथ्यामहे, ऐसा इसका रूप चलता है। तो चलिए आगे देखते हैं। ये देखिए, इन शब्दों को ध्यान से देखिए। अभी आया ना इदम, इयम, अस्य, तो इनको आप एक बार समझिए। इदम नपुंसक लिंग का शब्द है और ये प्रथमा एक वचन है, इसका अर्थ भी यह होता है। और इयम ये स्त्रीलिंग का प्रथमा विभक्ति एक वचन है, इसका अर्थ भी यह होता है। और अस्य नपुंसक लिंग षष्ठी एक वचन है, अस्य माने इसका। प्रदेशस्य, नगरस्य, क्षेत्रस्य, ये सब अकारांत शब्द है, है ना। और ये षष्ठी विभक्ति एक वचन, षष्ठी विभक्ति का रूप है। तो आगे चलते हैं। एक छोटा सा प्रश्न है, रायपुर नगरम कस्याः नद्याः तीरे स्थितम। इसका उत्तर आप लोग देखिए, रायपुर नगरम खारून नद्याः तीरे स्थितम। देखिए एक चित्र कितना सुंदर, खारून नदी में महादेव घाट में जो लक्ष्मण झूला बना है उसका ये सुंदर सा चित्र है, है ना। अत्र अष्टादशाधिकाः तडागाः सन्ति। अत्र अति प्राचीन खो खो तडागः, बूढ़ा तडागः, विवेकानंद सरोवरः, महाराजबन्धः, कंकाली तडागः इत्यादयः ऐतिहासिकं महत्त्वं द्योतयन्ति। इयं नगरी छत्तीसगढ़ प्रदेश क्षेत्रस्य संस्कारधानी नगरी इति अभिधीयते। अत्र, अत्र माने यहाँ, यहाँ कहाँ, रायपुर में। और अत्र जो है ये क्या है, अव्यय है, है ना। अव्यय के बारे में जानते हैं ना आप लोग, जो शब्द कभी नहीं बदलता, वो अपने ही रूप में रहता है, उसमें कोई परिवर्तन हम नहीं कर सकते, है ना, वो अव्यय कहलाते हैं। तो अत्र माने यहाँ, अष्टादशाधिकाः अष्ट दश, अष्ट माने आठ और दस माने दस, आठ और दस को जोड़ेंगे तो कितना होता है? अठारह, है ना? तो अष्टादशाधिकाः, अब इसको जब अलग अलग करेंगे तो अष्टादश धन अधिकाः, तो यहाँ पे दीर्घ स्वर संधि हो गया है। अष्टादश, श में जो अ है वो अ और अधिक का अ दोनों मिलकर के आ हो गया है ना, इसलिए अष्टादशाधिकाः माने अष्टादश से अधिक, अठारह से अधिक। तड़ागाह तालाब, तड़ाग शब्द है ये, प्रथम विभक्ति बहुवचन का रूप है, तड़ागः, तड़ागौ, तड़ागाह, ऐसा इसका रूप चलता है। तो अठारह से अधिक तालाब संति है, और ये अस धातु का प्रथम लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप है। अस्ति स्तः संति, है ना, बहुवचन है इसलिए तड़ागाह, इसलिए यहाँ पे संति, है ना। और यदि तड़ा एकः तड़ागः अस्ति, एक तालाब के बारे में कहते तो यहाँ अस्ति हो जाता। अब यहाँ बहुत सारे तालाबों के बारे में बताया जा रहा है, लगभग 18 से अधिक तालाब है, इसलिए यहाँ पे बहुवचन है तो संति ऐसा आ गया, है ना। अत्र प्राचीन अति प्राचीनः खो खो तड़ागः, अत्र यहाँ अति प्राचीनः, अति प्राचीनः बहुत प्राचीन, बहुत पुराना, खो खो तड़ागः खो खो तालाब, बूढ़ा तड़ागः बूढ़ा बूढ़ा तालाब जिसका नाम आजकल विवेकानंद सरोवर कर दिया गया है। महाराज बंध, महाराज बंध नाम का एक तालाब है। कंकाली तला तड़ागः कंकाली तालाब इत्यादयः, इति धन आदयः, यहाँ ई को य हो गया है और ये कौन सा संधि है? इति धन आदयः इत्यादयः, ये कौन सा संधि है? यण स्वर संधि है, है ना। इत्यादि तालाब ऐतिहासिकम महत्वम द्योतयन्ति। ऐतिहासिकम, ऐतिहासिकम मतलब इतिहास के महत्वम महत्व को द्योतयति बताता है, है ना, द्योतयन्ति बताते हैं। ये, ये क्या आया है?
इयं नगरी छत्तीसगढ़ क्षेत्रस्य संस्कारधानी इति नगरी अभिधीयते। इयं नगरी, यह नगर छत्तीसगढ़ क्षेत्रस्य, छत्तीसगढ़ क्षेत्र का संस्कारधानी। संस्कारधानी मतलब संस्कार देने वाली, संस्कारों की राजधानी, संस्कारों की नगरी इति अभिधीयते, ऐसा कहा जाता है। रायपुर नगर को छत्तीसगढ़ क्षेत्र का संस्कारधानी कहा जाता है। देखिए बहुत सारे चित्र है ना, ये विवेकानंद सरोवर का चित्र है। ये देखिए नीचे विवेकानंद सरोवर आपको दिखाई दे रहा होगा और स्वामी विवेकानंद जी की मूर्ति आपको भी यहाँ दिख रही होगी। ये बूढ़ा तालाब के बीचों बीच में बना हुआ है और ये भी एक मंदिर आपको दिखाई दे रही है, मंदिर दिखाई दे रहा है, है ना। यहाँ देखो अष्टादशाधिका, अष्टादश धन अधिकाः दीर्घ स्वर संधि है, इत्यादयः इति धन आदयः यण स्वर संधि है और अभिधीयते यहाँ पे अभि उपसर्ग पूर्वक धी धा धी धातु का ये आ, लट लकार आत्मनेपद का एक वचन है, जाना जाता है या कहा जाता है, इसका अर्थ होता है। अत्र दूधाधारी मठः, महामाया मंदिरम, कंकाली मंदिरम, जैतूसाव मठः, महादेव घट्टः, हटकेश्वर मंदिराणि अति प्राचीनानि सन्ति। अत्र, अत्र माने यहाँ, दूधाधारी मठः, दूधाधारी मठ, महामाया मंदिरम, महामाया मंदिर, कंकाली मंदिरम, कंकाली मंदिर, जैतूसाव मठः, जैतूसाव मठ, महादेव घट्टः, महादेव घाट, हटकेश्वर मंदिराणी, हटकेश्वर नाथ का मंदिर है ना। तो मंदिराणी ये बहुवचन है, मंदिरम मंदिरे मंदिराणी, ऐसा ये रूप चलता है। और प्रथम विभक्ति बहुवचन में और द्वितीय विभक्ति बहुवचन में मंदिराणी शब्द बनते हैं, है ना। तो यहाँ रायपुर में दूधाधारी मठ, महामाया मंदिर, कंकाली मंदिर, जैतूसाव मठ, महादेव घाट, हटकेश्वर नाथ आदि मंदिरे मंदिर, बहुत से मंदिर अति प्राचीनानि सन्ति, अति प्राचीनानि बहुत प्राचीन हैं। ये जितने मंदिरों के नाम बताए हैं ये बहुत प्राचीन मंदिर हैं।
येषां दर्शन मात्रेण हृदि शा, शांति अनुभूयते। येषां जिनके दर्शन मात्रेण दर्शन मात्रेण यहाँ दर्शन मात्र शब्द की तृतीय विभक्ति है और दर्शन मात्र से या दर्शन मात्र के द्वारा हृदय हृदय में, हृदय हृदय में शांति ही शांति अनुभूयते, है ना, अनुभव किया जाता है। अर्थात इन मंदिरों के दर्शन मात्र से ही हृदय में शांति का अनुभव किया जाता है। दूधाधारी मठस्य निर्माणम शो विंशत्यधिकम षोडश संवत्सरे संजातम, है ना। दूधाधारी मठस्य निर्माणम, दूधाधारी मठ का निर्माण 1620 संवत्सर में ईस्वी में संजातम हुआ है। है? संजातम माने हुआ है। दूधाधारी मठ का निर्माण कब हुआ है? सन 1620 में। ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। अत्र राजनांदगांव नाम्नः राज्यस्य महंत घासीदासे महंत घासीदासेन पंचसप्त पंचसप पंचसप्तति अधिकम अष्टादश शतम ख्रीस्ताब्दे निर्मितं प्राचीनतमम् अष्टकोणी भवनम् अस्ति। अत्र अत्र माने यहाँ राजनांदगांव नाम्नः राज्यस्य, राजनांदगांव नामक राज्य के महंत घासीदासेन, महंत घासीदास जी के द्वारा सन 1875 में निर्मित प्राचीनतमम, बहुत पुराना, प्राचीनतमम माने बहुत पुराना, अष्टकोणी भवनम, आठ कोणों वाला भवन, अष्ट माने आठ, अष्टकोणी भवनम, आठ कोणों वाला भवन अस्ति है। कहाँ है? अत्र, अत्र माने रायपुर में, है ना। अत्र माने यहाँ, यहाँ कहाँ? रायपुर में, है ना। रायपुर में राजनांदगांव नामक जो अभी ये एक शहर है, लेकिन पुराने समय में राजाओं की रियासत थी, तो उस रियासत के, उस राज्य के महंत घासीदास जी ने 1875 में, है ना, एक अष्टकोणी भवन, प्राचीनतम अष्टकोणी भवन का निर्माण कराया था। इसलिए वो भवन आज भी रायपुर में अस्ति है। अपि च टाउन हॉल इति नाम्नः शताधिक वर्षं प्राचीन भवनम अस्ति। अपि च, अपि माने भी, च माने और, तो जब इसको हिंदी में कहेंगे तो और भी, है ना, और भी, है ना, टाउन हॉल नामक एक भवन है, प्राचीन भवन है, जो शताधिक वर्षम, शत अधिक वर्षम, अलग अलग करेंगे तो शत अधिक वर्षम, है ना, शत माने सौ, अधिक माने अधिक, तो सौ से अधिक वर्ष प्राचीन है। टाउन हॉल कितना प्राचीन है? तो लगभग सौ वर्ष से अधिक वर्ष का वर्ष प्राचीन टाउन हॉल रायपुर में है। तथैव, यहाँ पे संधि है, तथा धन एव, ये वृद्धि स्वर संधि है। तथा धन एव, वैसे ही, तथा माने वैसे, एव माने ही, तथैव माने वैसे ही। राजकुमार महाविद महाविद्यालय, राजकुमार महाविद्यालय, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान रायपुरे च दर्शनीयौ, रायपुरे रायपुर में, च और दर्शनीयौ दर्शनीय है। वैसे ही राजकुमार कॉलेज और राष्ट्रीय प्रौद्योगिक संस्थान, ये दोनों जगह रायपुर में दर्शनीय है। अत्र रविशंकर विश्वविद्यालयः, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालयः विद्यालयश्च स्तः। अत्र, अत्र माने यहाँ, यहाँ कहाँ? रायपुर में रविशंकर विश्वविद्यालय, पंडित रविशंकर विश्वविद्यालय और इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय स्तः है। यहाँ स्तः क्यों लगा? क्योंकि ये द्विवचन है, इसलिए हम लट लकार का प्रथम पुरुष का द्विवचन यहाँ पे देख रहे हैं, अस्ति स्तः, है ना। यहाँ पंडित रविशंकर विश्वविद्यालय और इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय की बात की गई है, तो ये दो विश्वविद्यालय हैं, इसलिए यहाँ स्तः ऐसा का प्रयोग किया गया है, अस्ति के जगह स्तः, है ना। देखिए चित्र में देखिए, राजकुमार कॉलेज, राजकुमार महाविद्यालय, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान, है ना, और टाउन हॉल, है ना, और उसके बाद पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय। ये सब चित्रों को आप देखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालयः अपि नूतनं स्थापितम्। कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालय, कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालय, पत्रकारिता मतलब जहां पत्रकारिता के विषय में पढ़ते हैं, पत्रकारिता के विषय में उच्च शिक्षा प्राप्त करते हैं, है ना। तो ये कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालय अपि, अपि माने भी, नूतनम, नूतनम माने नया, स्थापितम स्थापित किया गया है। अत्र यहाँ, कहाँ यहाँ? रायपुर में, है ना। रायपुर में कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालय भी नया स्थापित किया गया है। अत्र एकः संस्कृत महाविद्यालयः अस्ति। अत्र यहाँ, एकः एक, संस्कृत महाविद्यालयः संस्कृत महाविद्यालय अस्ति है। रायपुर में एक संस्कृत महाविद्यालय है। यत्र साहित्य, व्याकरण, दर्शन, वेद, ज्योतिष, कर्मकांडश्च विषयाः सन्ति। यत्र, यत्र माने जहां, कहाँ, कहाँ? संस्कृत महाविद्यालय में, संस्कृत महाविद्यालय में साहित्य, व्याकरण, दर्शन, वेद, ज्योतिष और कर्मकांड आदि विषयाः, आदि विषय सन्ति हैं। यहाँ विषय शब्द का ये बहुवचन है, क्योंकि यहाँ बहुत सारे विषयों के नाम लिए ना, साहित्य, व्याकरण, दर्शन, वेद, ज्योतिष, कर्मकांड, इसलिए यहाँ विषयः, विषयौ, विषयाः ऐसा प्रयोग किया गया बहुवचन। यहाँ साहित्य, व्याकरण, दर्शन, वेद, ज्योतिष, कर्मकांड आदि विषय संति हैं। जब यहाँ विषयाः बहुवचन है इसलिए संति ये भी लट लकार का प्रथम पुरुष का बहुवचन है। और इसका धातु क्या है? अस। अस धातु का रूप चलता है अस्ति, स्तः, संति, है ना। अत्र, अत्र माने यहाँ, छत्तीसगढ़ राज्य शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद। अत्र यहाँ छत्तीसगढ़ राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद। ये कौन सा जगह है आपको पता है? जहां से आपकी पाठ्य पुस्तकें बनती है और जहां से अभी आपकी कक्षा चल रही है, है ना। ये जो कक्षा चल रही है वो यहीं से चल रही है। कहां से? छत्तीसगढ़ राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद। यहाँ पे शिक्षा के क्षेत्र में अनुसंधान का कार्य और प्रशिक्षण का कार्य होता है, है ना। इसलिए इसका नाम शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ऐसा नाम है। शिक्षा महाविद्यालय, शिक्षा महाविद्यालय का मतलब शिक्षा से संबंधित शिक्षा देने के लिए जो महाविद्यालय होते हैं, उच्च शिक्षा में, शिक्षा के क्षेत्र में जो कक्षाएं होती है वो शिक्षा महाविद्यालय कहलाता है, है ना, जिसको हम लोग सामान्य बोलचाल में बीएड कॉलेज कहते हैं, है ना। तो यहाँ शिक्षा महाविद्यालय, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानाश्चापि विद्यन्ते, और जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान भी विद्यन्ते। विद्यन्ते माने है। रायपुर में ये सारी संस्थाएं हैं। कौन कौन सी? छत्तीसगढ़ राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, शिक्षा महाविद्यालय, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान, संस्थान च अपि। यहां जब अलग अलग करेंगे तो च धन अपि चापी, ऐसा ये दीर्घ स्वर संधि है। और विद्यन्ते, ये विद विद धातु का है ना आत्मनेपद लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप है। विद्यते, विद्येते, विद्यन्ते, ऐसा रूप चलता है, माने विद्यमान है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। ये देखिए चित्र में कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालय का चित्र है, दिखा आपको, है ना।
ये देखिए, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय। ये इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय, यहाँ खेती से संबंधित उच्च शिक्षा प्रदान की जाती है। और ये छत्तीसगढ़ का एकमात्र संस्कृत महाविद्यालय, संस्कृत कॉलेज, जहाँ संस्कृत की शिक्षा दी जाती है। तो चलिए, आपको बहुत सारे विश्वविद्यालयों के बारे में बताए, तो आप बड़े होकर के इनमें से कौन से विश्वविद्यालय में पढ़ना चाहेंगे, है ना? हाँ, इन विश्वविद्यालयों में पढ़ने के लिए आपको बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण करनी होगी, है ना? अभी आप सातवीं में हैं, जब आप बारहवीं कक्षा पास कर लेंगे तब आप इन बड़े-बड़े विश्वविद्यालयों में पढ़ सकते हैं। घंटिका चतुष्पथम घड़ी चौक अस्य नगरस्य प्रसिद्ध स्थलमस्ति। नगरस्य विवेकानंद आश्रमे विवेकानंद जयंती समारोहे विशिष्ट प्रवचनं प्रतिवर्षम् आयोज्य आयोज्यते। आभूषाणां धान्यानां वस्त्राणां च रायपुरे असंख्याः आपणाः सन्ति। अत्र लौह उद्योगः प्रसिद्धः। हस्तशिल्पादयः नगरस्य शोभां वर्धयन्ति। घंटिका चतुष्पथम, घंटिका चतुष्पथम माने घड़ी चौक। देखिए चित्र में घड़ी चौक दिख रहा है ना? हाँ, ये घड़ी चौक है, है ना? रायपुर का एक प्रसिद्ध चौराहा जिसको घड़ी चौक कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ एक बहुत ऊंचे इमारत में बड़ा बड़ी सी घड़ी बनी हुई है। देखिए घड़ी दिख रहा है ना आपको? हाँ, इसलिए इस चौक का नाम घड़ी चौक है। अस्य नगरस्य प्रसिद्धम स्थलम, अस्य इस नगरस्य नगर का प्रसिद्धम प्रसिद्ध प्रसिद्ध स्थलम प्रसिद्ध स्थल अस्ति है, है ना? इसको अलग अलग करेंगे तो प्रसिद्ध स्थलम अस्ति, है ना? घड़ी चौक इस नगर का, किस नगर का? रायपुर नगर का प्रसिद्ध स्थल है। नगरस्य विवेकानंद आश्रमे, नगरस्य नगर के, यहाँ षष्ठी विभक्ति एक वचन है, नगरस्य नगर के, विवेकानंद आश्रमे विवेकानंद आश्रम में, आश्रमे, यहाँ आश्रम शब्द में सप्तमी विभक्ति एक वचन लग गया है, तो वे आश्रमे, और आश्रमे कहने से इसका अर्थ हो जाएगा आश्रम में। विवेकानंद जयंती समारोहे, विवेकानंद जयंती समारोहे, यहां भी सप्तमी विभक्ति है, समारोहे, समारोह में, है ना। विवेकानंद आश्रम में विवेकानंद जयंती समारोह में विशिष्ट प्रवचनम प्रतिवर्षम आयोज्यते। विशेष प्रकार का प्रवचन, प्रवचन मतलब उपदेश, विशेष प्रकार का उपदेश, है ना। प्रतिवर्षम प्रत्येक वर्ष, हर साल, आयोज्यते आयोजित किया जाता है, है ना। ये आयोज्यते, इसका ये लट लकार का रूप है, प्रथम पुरुष एक वचन का, है ना। यहाँ आ उपसर्ग पूर्वक युज धातु है और इसका रूप चलता है आयोज्यते, आयोज्यते, आयोज्येते, आयोज्यन्ते, ऐसा, ठीक है। अब देखो आभूषणानाम, आभूषणानाम, इसका मूल शब्द है आभूषण और इसमें षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप लगा है, आभूषणानाम, है ना। आभूषण मतलब गहना और आभूषणानाम मतलब गहनों का। धान्यानाम, धान्यानाम मतलब अनाजों का, है ना। वस्त्राणाम वस्त्रों का, ये सब षष्ठी विभक्ति बहुवचन है। च, च माने और, और च भी अव्यय पद है। रायपुरे असंख्याः आपणाः सन्ति। असंख्याः, असंख्य, असंख्य मतलब अनगिनत, है ना। रायपुर शहर में आभूषणों के, अनाजों के और वस्त्रों के असंख्य आपणाः, आपण शब्द होता है दुकान, और ये आपणाः बहुवचन है कि बहुत सारे दुकानें संति हैं। रायपुर नगर में गहनों के, अनाज, अनाजों के और वस्त्रों के बहुत से दुकानें हैं। अत्र लौह लोहोद्योगः प्रसिद्धः। अत्र, अत्र माने यहाँ, लौह धन उद्योगः, दो अलग अलग शब्द है। यहाँ जब इसको अलग करेंगे तो क्या है, लौह धन उद्योगः, ये गुण स्वर संधि हो गया। उ को ओ हो जाता है गुण स्वर संधि में, उ को क्या होता है, ओ। तो यहाँ लौह धन उद्योगः लौहोद्योगः, अर्थात लोहे का उद्योग प्रसिद्ध, प्रसिद्ध है। रायपुर में लोहे का उद्योग प्रसिद्ध है, है ना।
हस्तशिल्पादयः नगरस्य शोभां वर्धयन्ति। हस्तशिल्प हस्तशिल्प मतलब हाथ से बनाए गए शिल्प, अर्थात हाथ जो कारीगरी है है ना, हाथ के द्वारा बनाए हुए वस्तुओं की इस वस्तुओं के द्वारा इस नगर की शोभा बढ़ती है। कारीगरी के कारण इस नगर की शोभा बढ़ती है। नगरस्य नगर की शोभाम माने शोभा को वर्धयंती बढ़ाते हैं। ये वर्धयति, ये वर्ध धातु का लटलकार है। वर्धयति, वर्धयता, वर्धयंती ऐसा रूप चलता है है ना। हस्तशिल्प आदि का जो यहाँ काम होता है वो इस नगर की शोभा को बढ़ाते हैं। खारून नद्याः तटे प्रतिवर्षं कार्तीक पूर्णिमायां मेलापकः आयोज्यते। खारून नद्याः तटे, खारून नदी के तटे, तट में, किनारे, खारून नदी के किनारे प्रतिवर्षम प्रत्येक वर्ष हर साल कार्तिक पूर्णिमायाम, कार्तिक महीना के पूर्णिमा तिथि को, कार्तिक पुन्नी को, छत्तीसगढ़ी में बोलेंगे तो कार्तिक पुन्नी को, मेलापकः, मेलापकः माने मेला, है ना। आप लोग जाते हैं ना मेला, देखे हैं ना? हाँ, तो रायपुर में भी मेला भरता है। कब? कार्तिक पूर्णिमा में। और कहां पे? खारून नदी के तट में। कब? प्रतिवर्ष हर साल कार्तिक महीना के पूर्णिमा में खारून नदी के तट पर मेला आयोज्यते, मेला का आयोजन किया जाता है। आयोज्यते माने आयोजन किया जाता है। इयम स्थली महादेव घाट इति नामना ख्याता। और ये जो स्थल है खारून नदी के तट में जहां मेला भरता है, उस स्थल को महादेव घाट इति नामना, इस नाम से ख्यातः प्रसिद्ध है, जाना जाता है। रायपुरवासिनः उत्सव प्रियाः सन्ति। रायपुर नगर के जो रहवासी हैं, रायपुर नगर में रहने वाले जो लोग हैं, वो कैसे हैं? उत्सव प्रियाः, उत्सव प्रिय माने उत्सव मनाने वाले हैं। तत्र प्रतिवर्षम, यहाँ वहां, तत्र माने वहां, और ये भी अव्यय है। प्रतिवर्षम हर साल, प्रत्येक वर्ष, दुर्गोत्सवः दुर्गा धन उत्सव। यहाँ कौन सी संधि है? उ को ओ हो जाता है। कौन सी संधि में होता है? हाँ, गुण स्वर संधि में होता है। तो दुर्गा धन उत्सव दुर्गोत्सव, गुण स्वर संधि। वैसे ही गणेशोत्सव, गणेश धन उत्सव गणेशोत्सव, यहाँ भी गुण स्वर संधि है। ईदः ईद, क्रिसमसः क्रिसमस, इत्यादयः इति धन आदयः, है ना, यण स्वर संधि है यहाँ पर। इति धन आदयः इत्यादयः इत्यादि। यहाँ वहां प्रतिवर्ष, वहां कहाँ? रायपुर में हर साल दुर्गा उत्सव, गणेश उत्सव, ईद, क्रिसमस इत्यादि उत्सवाः उत्सवों को सोत्साहम, सोत्साहम, इसको जब अलग अलग करेंगे तो क्या हो जाएगा? स उत्साहम, स उत्साहम, स धन उत्साहम। यहां भी उ को ओ हो गया है। अभी कौन से संधि में होता है उ को ओ? गुण स्वर संधि में होता है। तो यहाँ प्रतिवर्ष दुर्गा उत्सव, गणेशोत्सव, ईद, क्रिसमस आदि उत्सव सोत्साहम, उत्साह के साथ, सौहार्द्र भावेन, सौहार्द की भावना से प्रेम पूर्वक समायोज्यन्ते, आयोजित किए जाते हैं। वहां, वहां माने रायपुर में हर साल ये सारे उत्सव को सौहार्द भाव से, प्रेम भाव से, उत्साह के साथ मनाया जाता है। अत्रस्थः महंत घासीदास संग्रहालयः प्रसिद्धः। अनेकानि क्रीडा केन्द्राणि सन्ति। अत्र य-, यथा सुभाष क्रीडा केन्द्रः, रविशंकर क्रीडा केन्द्रः, ग्रास मेमोरियल इति क्रीडांगणाः नगरवासिनां क्रीडा प्रेमं दर्शयन्ति। अत्रस्थ यहाँ के, अत्रस्थ माने यहाँ के महंत घासीदास संग्रहालयः प्रसिद्धः। महंत घासीदास संग्रहालय, संग्रहालय कहते हैं संग्रह धन आलय। संग्रह मतलब इकट्ठा करना, आलय जिस घर में, जिस स्थान में पुराने चीजों को इकट्ठे कर करके रखे हैं वो संग्रहालय कहते हैं। जो हमारे इतिहास से संबंधित प्राचीन चीजों को, प्राचीन वस्तुओं को इकट्ठा करके संरक्षित करके रखते हैं वो संग्रहालय कहलाते हैं। तो रायपुर के जो महंत घासीदास संग्रहालय है वह भी प्रसिद्ध, प्रसिद्ध है। अनेकानि क्रीड़ा केंद्राणि, अनेकानि बहुत सारे। अब ये अनेक शब्द के का नपुंसक लिंग का रूप है है ना? बहुवचन का रूप है। अनेकानी, बहुत सारे क्रीड़ा केंद्रानी, खेल के केंद्र। क्रीड़ा मतलब होता है खेल, केंद्रानी मतलब केंद्र। बहुत सारे खेल के केंद्र संति संति माने है। रायपुर में खेलने के बहुत सारे केंद्र हैं। यथा जैसे, यथा माने जैसे सुभाष क्रीड़ा केंद्र। क्रीड़ा केंद्र को हम सामान्य बोलचाल में स्टेडियम कह देते हैं, है ना? तो जैसे Subhash stadium, Ravishankar stadium, Grass memorial इति क्रीडांगनाः, है ना? क्रीडांगना मतलब खेल के मैदान, नगरवासी नाम नगरवासियों के क्रीड़ा प्रेमम, क्रीड़ा खेल के प्रति प्रेम को दर्शयंती दिखाते हैं, प्रदर्शित करते हैं। अर्थात रायपुर में जो बहुत सारे स्टेडियम है, खेल के मैदान है, इन सब चीजों से ये पता चलता है कि इस नगर के वासी लोग खेल के प्रति प्रेम भाव रखते हैं, खेल खेलते हैं। नगरस्य व्यस्ततमः सर्वेषां प्रियं स्थानं हट्टं च गोलहट्टम अस्ति। नगरस्य व्यस्ततमं, नगरस्य नगर के व्यस्ततमः, सबसे व्यस्त, सबसे भीड़ भाड़ वाला और सर्वेषां प्रियम, सबका प्रिय स्थानम, स्थान, हट्टम, है ना, बाजार कौन सा है? गोलहट्टम। गोलहट्टम माने गोल बाजार। ये गोल बाजार को सबसे प्रिय क्यों कहा गया? क्योंकि इस बाजार में सब प्रकार के वस्तु मिल जाते हैं, है ना, इसलिए इसको सबसे व्यस्त और सबसे प्रिय बाजार बताया है। कौन से बाजार को? गोलहट्टम, गोल बाजार को। अस्ति माने है। बालकानां मनोरंजनाय नंदनकाननम अस्ति। बच्चों के, बालकानाम बालकों के, बच्चों के, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप है। बालक शब्द का षष्ठी विभक्ति बहुवचन, बालकानाम बालकों के, मनोरंजनाय मनोरंजन के लिए, ये चतुर्थी विभक्ति है। मनोरंजन शब्द में चतुर्थी विभक्ति, मनोरंजनाय मनोरंजन के लिए, नंदन काननम, नंदन कानन नाम का एक चिड़ियाघर है, है ना, अस्ति है। यत्र आबाल वृद्धाः मनोरंजनार्थम गच्छन्ति, आगच्छन्ति। यत्र जहां, यत्र माने जहां, आबाल वृद्धाः आबाल वृद्धा मतलब बच्चे से लेकर के बूढ़े तक, अर्थात सभी लोग, सभी मनुष्य, है ना, चाहे वो बच्चे हो, चाहे बूढ़े हो, चाहे वो जवान हो, सब लोग मनोरंजनार्थम, मनोरंजन के लिए, मनोरंजनार्थम, मनोरंजन के लिए आगच्छन्ति, आते हैं। कहाँ? नंदन कानन में सब लोग अपने अपने मनोरंजन के लिए आते हैं। देखिए महंत घासीदास संग्रहालय का ये सुंदर सा चित्र। उसके बाद सुभाष क्रीड़ा केंद्र, अर्थात नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम से बनाया हुआ एक स्टेडियम है, खेल का मैदान। चलो बच्चों, तो आपका पाठ यहाँ पे समाप्त होता है। मैं आशा करता हूँ कि यह पाठ आपको बहुत अच्छा लगा होगा। और जो बच्चे रायपुर नगर देखे नहीं हैं, जो केवल रायपुर के बारे में सुने हैं, वो बहुत सारे चित्रों को देख करके और रायपुर के बारे में पढ़ करके बहुत कुछ जाने होंगे, सीखे होंगे, है ना। तो रायपुर हमारे छत्तीसगढ़ की राजधानी है, है ना। तो आप सब रायपुर के विषय में और अच्छे से पाठ का अध्ययन करके और अच्छे से समझिएगा। हमारा पाठ यहाँ पे समाप्त होता है। आप लोगों के लिए एक छोटा सा गृह कार्य है, इसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप रख लीजिए और अपनी संस्कृत की कॉपी में इसको हल कीजिएगा और, और अपने कक्षा शिक्षकों, शिक्षक से इसकी जांच कराइएगा। तो आज के लिए इतना ही, हम अगली कक्षा में फिर मिलेंगे। नमो नमः पुनर्दर्शनाय।